हेलो दोस्तों, मैं aashutosh kumar, आप देख रहे हो sabka knowledge YouTube channel. Finally आपका केमिस्ट्री का भी Blueprint आ चुका है, यानी कि फिजिक्स के बाद बायोलॉजी, बायोलॉजी के बाद मैथ और मैथ के बाद केमिस्ट्री। इसका भी डिमांड था, इसका भी बोला एक लड़का भैया केमिस्ट्री का भी दे दीजिए, ठीक है, तो सभी का दे देंगे। और सबसे डेंजर सब्जेक्ट लेकिन सबसे आसान लॉन्ग सवाल के लिए तो यहाँ टेंशन लेना नहीं रहता है, क्योंकि कभी भी फिजिक्स या केमिस्ट्री जैसा लॉन्ग डेरिवेशन टाइप का उतना बड़ा बड़ा सवाल नहीं रहता है। पाँच नंबर के सवाल में क्या रहेगा, पाँच ठो रिएक्शन दे देगा, ठीक है। तो डेंजर क्यों हुआ, डेंजर हुआ कि रिएक्शन रटना पड़ता है। आसान क्यों हुआ, क्योंकि लॉन्ग सवाल नहीं बनाना होता, एक एक नंबर का सवाल बना बनाना होता ताकि हम लोग का लॉन्ग उससे बन जाता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और समझिए तो बहुत ही डेंजर भी है, जिसको आप जिसको जैसे लेना होगा वैसे ले सकते हैं। तो पहले बिना टाइम वेस्ट किए हुए आपका वेटेज देखेंगे कि सबसे ज़्यादा किस में है, क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिक से है कि इनऑर्गेनिक से, ज़्यादा तो ऑर्गेनिक से ही रहते हैं ना, क्लास ट्वेल्व में ऑर्गेनिक, ठीक है। और आपका फिजिकल से कैसे कैसे क्या है, तो थोड़ा सा डिस्कशन करते हुए चलेंगे ताकि आपका रिजल्ट बेस्ट हो, आपको कहीं से कोई परेशानी ना हो प्रिपरेशन करने में। हूबहू सवाल रहेंगे इसमें भी, इसमें भी तो यूनिट चैप्टर वाइज फिक्स है, इसमें तो कोई है नहीं कि क्या बोलते हैं यूनिट में चैप्टर वैसा कुछ है नहीं, जो चैप्टर है सो रियल है, उसी टाइप से वहाँ पर भी रहेंगे, उसके जगह पर सवाल चेंज रहेंगे लेकिन चैप्टर आपका फिक्स रहेगा और नंबर भी फिक्स रहेगा, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा आप लोग का इफोर्ट, थोड़ा सा मेरा इफोर्ट के साथ यहाँ पर तैयार होने वाला है। और ये भी, ये भी आपका Blueprint जो है ये राजा प्रधान द्वारा तैयार किया गया है, तो सेंड किया था, तो हम लोग चलो जो भी है डिस्कशन करते हैं, शेयर कर देते हैं दोस्तों के साथ। तो देखिए आपका सबसे पहले सॉलिड स्टेट, सॉलिड स्टेट, ठीक है। तो यहाँ से, यहाँ से आपका जो भी क्या बोलते हैं फिजिकल, जो भी फिजिकल में तो न्यूमेरिकल रहता है, तो न्यूमेरिकल के साथ साथ आपका सॉलिड स्टेट से देखिए ध्यान दीजिएगा कि यहाँ से क्या दे रहा है, न्यूमेरिकल तो रहते हैं, ठीक है, B C C F C C करके देगा न्यूमेरिकल टाइप का भी, लेकिन यहाँ से डेरिवेशन भी रहता है। तो आपको ध्यान देना होगा कि न्यूमेरिकल दे रहा है कि डेरिवेशन। हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे, मॉडल सेट को भी देखेंगे, ठीक है, किस टाइप का पाँच नंबर में सवाल दे रहा है और किस टाइप का सवाल आपका तीन नंबर में दे रहा है, तो उसको भी लास्ट में देखेंगे। तो ध्यान देना सॉलिड स्टेट से ऑब्जेक्टिव आपका दो है, और, और इसका न्यूमेरिकल अगर रहता है तो न्यूमेरिकल आसान रहता है, सॉलिड स्टेट का न्यूमेरिकल टफ नहीं रहता है, ठीक है, सिंपल सा रहेगा, एक ही टाइप का रहता बन जाता है। तो देखिए सॉलिड स्टेट में आपको दो ध्यान देना है ऑब्जेक्टिव में। ऑब्जेक्टिव वही याद रखिएगा कि कितना कंट्रीब्यूशन होता है, कोना पर कितना होता है, बीच में सब अथी का पार्टिकल का पूछेगा तो उसको याद रखना होगा। इसके बाद एक आपका लिखने के लिए देगा एक नंबर का, तीन नंबर का सवाल यहाँ पर नहीं है, लेकिन पाँच में तो रहेगा, पाँच में तो सवाल यहाँ से रहेंगे, आठ नंबर वेटेज है, ठीक है। थोड़ा सा हम इसका देखेंगे, मॉडल से देखे नहीं है तो इसका देखेंगे कि क्योंकि ये तैयार किया हुआ कोई और लड़का जो स्टूडेंट कहीं पढ़ता होगा तो वहीं से हमको बना के भेजा है, ठीक है, तो एकदम करेक्ट है, कहीं से कोई गलत है नहीं, ठीक है। तो देखेंगे कि पाँच नंबर में कैसे दे रहा है, न्यूमेरिकल दे रहा है या फिर यहाँ से डेरिवेशन दे रहा है, उसको हम लोग लास्ट में देख लेंगे। चलिए सॉल्यूशन से भी न्यूमेरिकल रहता है, यहाँ से भी न्यूमेरिकल है, तो आपका देखिए एक दिया है, तो इसमें से डेरिवेशन है नहीं, इसमें से तो न्यूमेरिकल ही है, ठीक है। तो न्यूमेरिकल अगर है तो आपको न्यूमेरिकल फिक्स रहेगा सॉल्यूशन से, ठीक है। तो कितना नंबर का, पाँच नंबर का एक सवाल रहेगा, तीन का नहीं रहेगा, लेकिन आपका ऑब्जेक्टिव में रहेगा तो रहेगा, ठीक है। मोलारिटी मोलालिटी वगैरह से देगा, न्यूमेरिकल कहाँ से दे सकता है, ठीक है। तो हम लोग को इसमें टेंशन नहीं लेना, इसमें आपका फॉर्मूला याद है तो आपका बन जाता है, ठीक है ना। तो फिजिकल में किसी को दिक्कत नहीं होता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी न्यूमेरिकल रहेगा तो ये भी आपका देखिए पाँच नंबर का ये भी वेटेज है, तो आपका इसका भी सात नंबर, यानी कि यानी कि ओवरऑल बोले तो आपका दो दो नंबर ऑब्जेक्टिव के लिए ध्यान देना होगा, तीन नंबर के लिए ध्यान नहीं देना होगा, ठीक है ना। सॉलिड स्टेट से पूछेगा तो फर्स्ट चैप्टर है तो इसको तो अच्छे से किए होंगे ना, इसको तो अच्छे से किए होंगे, और आपका एक लॉन्ग भी रहेगा। इसके बाद केमिकल काइनेटिक्स में क्या पूछेगा, फर्स्ट ऑर्डर सेकंड ऑर्डर सब आ गया, तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि आपका ऑब्जेक्टिव तो एक रहेगा ही रहेगा, ठीक है ना। और आपका तीन नंबर का भी सवाल यहाँ से रहते हैं और पाँच नंबर में सवाल नहीं दे रहा है, पाँच नंबर का सवाल यहाँ से नहीं दे रहा है, तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। तीन नंबर के लिए सवाल आप इसको रेडी रखिएगा तो आपका बेस्ट होगा, ठीक है। और देखेंगे कि तीन नंबर का सवाल कैसा पूछ रहा है। उसके बाद सरफेस केमिस्ट्री, सरफेस केमिस्ट्री तो छोटा चैप्टर है तो इसका वेटेज भी छोटा है, मात्र किसका चार नंबर का है तो ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव से एक रहेगा और आपका एक लिखने के लिए तीन नंबर में आपका देगा, ठीक है। तो सरफेस केमिस्ट्री में भी टेंशन उतना नहीं लेना है, थ्योरेटिकल चैप्टर है तो आराम से इसको कर लीजिएगा, ठीक। अब चलिए अब आते हैं इनऑर्गेनिक योर, जहाँ पर general principle process of isolation elements वगैरह का बात करेंगे, और इसका वेटेज ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन वेटेज ज़्यादा है नहीं, छोटा चैप्टर इसका है तो तीन नंबर और एक नंबर, यानी कि सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव के लिए तैयार करना है। यहाँ से जो पूरा प्रोसेस पूछता था कि और को निकालते हैं, पूरा प्रोसेस लिखिए, तो लॉन्ग में नहीं दे रहा है तो टेंशन फ्री हो गए, इसे बहुत लॉन्ग सवाल बनते थे, ठीक है ना। कोई भी एक और को दे देगा कैसे एक्सट्रैक्शन करते हैं तो पूरा प्रोसेस लिखिए बताइए, तो दे नहीं रहा तो यहाँ से आप बच गए। तो बस क्या ऑब्जेक्टिव के लिए तैयार करना है, कौन किसका और है, कौन कौन से कैसे कैसे क्या होता है, तो कैल्सिनेशन और रोस्ट, रोस्टिंग वगैरह जो टॉपिक है तो सबको अच्छे से करना होगा। ऑब्जेक्टिव के लिए है तो ध्यान देना होगा ऑब्जेक्टिव के लिए। इसके बाद पी ब्लॉक ये सब तो बड़े बड़े चैप्टर होते हैं, यहाँ से तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है ना। शेप वगैरह निकालने के लिए दे सकता है, ठीक है। तो यहाँ से क्या करिएगा आपका देखिए लॉन्ग में भी रहेगा, ये तो डेफिनेटली है, ठीक है। तीन नंबर का नहीं है तो ठीक है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। और आपका लास्ट में यहाँ पर एक नंबर का सवाल है, ऑब्जेक्टिव भी तीन है। तो ये सब आपका बड़ा बड़ा चैप्टर है, ये सब आसान भी रहता है ना। ये सब क्या है, रटना है, इसमें ये रट रट क्या याद रखना है, इनऑर्गेनिक क्या है, रटंतु है, ठीक है ना। एक्सेप्शन वगैरह भी इसमें रहते हैं, इसमें क्या फॉर्मूला याद रखना है। और ऑर्गेनिक भी तो है, ऑर्गेनिक में तो रिएक्शन रटना ही होगा, लेकिन रिएक्शन रटने से पहले अगर कॉन्सेप्ट याद होगा तो भी रिएक्शन आसान हो जाता है कि कैसे कैसे बन रहा है, कौन किसको छोड़ रहा है, कौन किसको गेन कर रहा है, प्रोसेस को याद रखिए तो रिएक्शन याद करना भी उतना टफ नहीं पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ तक बात हो गया। इसके बाद चलिए कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में क्या पूछेगा, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड तो यहाँ पर देख लेते हैं थोड़ा सा, तीन नंबर का वेटेज है ना यहाँ पर। इसके बाद डी ब्लॉक छूट गया, डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक, तो डी ब्लॉक एफ ब्लॉक से वेटेज आपका पाँच नंबर का, और आपका एक चार ऑब्जेक्टिव और आपका एक नंबर का सवाल लिखने के लिए दे रहा है डी ब्लॉक एफ ब्लॉक, तो इसको भी तैयार करिए। और आपका कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, तो पहले तो यहाँ से न्यूमेरिकल एक न्यूमेरिकल नहीं तीन नंबर का सवाल नोमेनक्लेचर में देता था, तो इस बार देखेंगे थोड़ा सा कैसे कैसे क्या है। तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में आपका ऑब्जेक्टिव दो है, ठीक है, और यहाँ पर एक लिखने वाला आपका वेटेज तीन नंबर का है, टोटल वेटेज तीन नंबर का, तो छोटा चैप्टर सब है तो इसमें ध्यान नहीं देना। चलिए हेलो एल्केन, हेलो एल्केन आपका ऑर्गेनिक यहाँ से स्टार्ट हुआ, तो ऑर्गेनिक का स्टार्ट हुआ तो इसका सारा रिएक्शन आगे मिलता है, इसको तैयार कर लीजिएगा तो आगे बहुत सारे रिएक्शन में काम देता है। तो यहाँ से आपका छः नंबर वेटेज है, आपका तीन नंबर का एक सवाल रहेगा और आप उसके बाद तीन ऑब्जेक्टिव रहेंगे, ठीक है, तो ये भी हो गया। इसके बाद अल्कोहल, फिनोल एंड ईथर। चलिए तो यहाँ से ये सब में नेमिंग रिएक्शन जितना होगा ना सबको याद करिएगा। नेमिंग रिएक्शन थोड़ा सा टफ पड़ता है, बहुत सारे कन्फ्यूजन वाला होता है नेमिंग रिएक्शन। तो नेमिंग रिएक्शन में तो हमको रटने में परेशानी हो जाता था <laughs> एक ही बार सारा जितना भी दस ठो नेमिंग रिएक्शन है इसमें इंपॉर्टेंट है, सबको एक ही बार लिख के याद कर रहे थे, होगा नहीं, तो धीरे धीरे याद करने से होता है, ठीक। क्योंकि केमिस्ट्री का मेरा सिलेबस छूट गया था, नहीं पढ़ पाए थे, कॉलेज में हुआ नहीं था और लास्ट टाइम बहुत प्रेशर हो गया था, कैसे कैसे करके उसको हम पढ़े थे तो थोड़ा सा दिक्कत हो गया था, इसीलिए स्टार्टिंग से पढ़ने से रिजल्ट बेस्ट होता है, ठीक है। चलिए तो आपका अल्कोहल, फिनोल, ईथर, तो सबसे बड़ा तो अल्डिहाइड कीटोन चैप्टर आपका है, तो यहाँ इसके बाद लेकिन सारे चैप्टर को पढ़ लिए थे, इसी को, इसी को छोड़े नहीं थे। तो यहाँ पर क्या करें, क्या क्या बोल रहे थे हम, हेलो एल्किन, हेलो एल्किन हो गया। इसके बाद अल्कोहल, फिनोल एंड ईथर, तीन ठो ऑब्जेक्टिव रहेगा, एक आपका रहेगा यहाँ पर किसमें है, एक आपका चला गया एक नंबर का और तीन नंबर का सवाल, सॉरी तीन नंबर का सवाल है, एक नंबर का यहाँ पर खाली है और पाँच नंबर का यहाँ पर खाली है, एक नंबर का सवाल यहाँ पर है, ठीक है। तो अल्कोहल, फिनोल, सॉरी तीन नंबर का सवाल है, पाँच का नहीं है लेकिन तीन का है, ठीक है। चलिए aldehyde, ketone and carboxylic acid सबसे लेंदी, सबसे दिमाग खराब करने वाला चैप्टर है, तो सबसे यहाँ पर आपका एट नंबर इसका वेटेज भी है, ऑर्गेनिक में भी देखा जाए तो सबसे ज़्यादा वेटेज इसी का होगा, ठीक है ना। अच्छा एमीन्स वाला चैप्टर कहाँ गया, अच्छा आई थिंक नीचे होगा। चलिए तो इसके बाद आपका, आपका यहाँ पर दो ऑब्जेक्टिव, एक आपका क्या है, आपका लिखने वाला दे दिया एक नंबर में, और आपका तीन नंबर का नहीं है, पाँच नंबर का सवाल यहाँ पर है। पाँच नंबर का सवाल इसलिए है कि आपका लॉन्ग चैप्टर है, यहाँ से वेटेज इसका रहता है, ठीक है। तो वेटेज रहता है तो जिस टाइप से पूछ रहा है जो रिएक्शन उसी को रखिएगा, इसमें रिएक्शन फिक्स रहते हैं ना, कोई बाहर से रिएक्शन नहीं देगा, जो रिएक्शन है उतना ही रिएक्शन से देगा, ठीक है। हम जो चैप्टर, हाँ ठीक ठीक ठीक, जिस चैप्टर को हम ढूंढ रहे थे अभी जाकर मिल चुका है। चलिए एमीन्स जो खोज रहे थे, एमीन्स में क्या होता है, यहाँ पर एमीन्स में कुछ नहीं होता है क्योंकि कुछ दिया ही नहीं है। एमीन्स में कहाँ दिया है ना, पाँच नंबर का सवाल है ना आपका तीन नंबर का है ना एक नंबर का है, तो बस केवल ऑब्जेक्टिव के लिए पढ़ना है, तो टेंशन फ्री हो गया। इसमें केवल ऑब्जेक्टिव जो बनेगा उसी को पढ़िए, चैप्टर आपका फिनिश। तीन नंबर का पूछ रहा है, वेटेज भी नहीं है, हटा दीजिए, बाकी क्या होता है क्या नहीं होता है। अच्छा बायोमोलिक्यूल्स भी छोटा चैप्टर है, इसमें जो शेप वगैरह बनाना होता है बायोमोलिक्यूल्स में तो पूछेगा नहीं, JAC board में नहीं पूछता है। यहाँ से बायोमोलिक्यूल्स पॉपुलर होता है डिफरेंस, R N A D N A करके, या फिर बहुत सारे इसमें डिफरेंस पढ़िएगा तो मिल जाएगा। तो डिफरेंस को तैयार करना है तो तीन नंबर के लिए सवाल देना चाहिए, लेकिन आई थिंक बायोमोलिक्यूल्स में तीन नंबर का सवाल दिया है, देखिए तीन नंबर में दिया, पाँच खाली है, तीन का दिया है, तीन नंबर का सवाल दिया तो तीन नंबर कहाँ से फिक्स हुआ तो बोले तीन नंबर का सवाल इसमें से रहेंगे तो आपका एक नंबर का लिखने के लिए, बाकी ठीक है, बाकी दो आपका ऑब्जेक्टिव।
ठीक है, दो आपका ऑब्जेक्टिव तो हो गया। ऑब्जेक्टिव यहाँ से कैसे बनेगा, ऑब्जेक्टिव पूछता है यहाँ पर, थोड़ा सा रिकॉल करते हैं। वो सेप वाला में पूछता था अरेंजमेंट, दो दो मिलेगा, दो दो चार चार मिलेगा ऑब्जेक्टिव में, तो सब इसको देखना आसान चैप्टर बायोमोलिक्यूल थ्योरेटिकल है, टेंशन नहीं लेना है। पॉलीमर, पॉलीमर में क्या पूछेगा, मोनोमर पूछेगा, और इसमें पूछ ही क्या सकता है। तो लॉन्ग सवाल पॉलीमर से बनेंगे नहीं, देखिए पाँच नंबर का खाली है, पाँच नंबर का है नहीं, लेकिन तीन नंबर का है, तीन नंबर का है तो मोनोमर लिखने के लिए थोड़ा सा लॉन्ग लॉन्ग देता है, ठीक है ना। और मोनोमर लिख कर स्ट्रक्चर भी लिखिए तो तीन नंबर का बन रहा है, यहाँ से बनेगा, और आपका एक नंबर का नहीं है बस। तो पॉलीमर से तीन नंबर का सवाल फिक्स है। इसके बाद chemistry in every day life, रटंत विद्या घटंत बुद्धि, यानी केवल दवा का नाम याद रखिए ना, दवा वाला चैप्टर है ना, बिल्कुल। तो बिल्कुल है, तो क्या यहाँ से रहेगा आपका ऑब्जेक्टिव तो फिक्स एक नंबर का, और लास्ट में, लास्ट में आपका चार नंबर वेटेज है, तो यहाँ पे तीन नंबर का एक दिया है, ठीक है। तो chemistry in every day life छोटा चैप्टर और वेटेज भी छोटा, चार नंबर फिर भी है, लेकिन एमीन से इसका ज़्यादा वेटेज है, ठीक है। तो एमीन से आसान, एमीन्स में तो हमको ऑर्गेनिक थोड़ा सा टफ पड़ता है, रिएक्शन वगैरह कॉन्सेप्ट क्लियर है इलेवंथ और अच्छा से तो ठीक रहता है, दिक्कत होता है, ठीक है। लेकिन ज़्यादा दिक्कत नहीं लेना है, क्योंकि आपका इसी पे तैयार करिए, इसी के आधार पर पढ़िए, आपका रिजल्ट बेस्ट होगा, आपका रिजल्ट बेस्ट होगा, क्योंकि इसी के आधार पर किसमें पाँच पे ध्यान देना है, किस पे ध्यान नहीं देना। थोड़ा सा मॉडल सेट को देखेंगे हम और क्लियर होगा आइडिया। दो मिनट देखेंगे कि कैसा क्या दे रहा है, कैसे कैसे क्या दे रहा है, ठीक है। देखिए तो आपका जो भी डिस्कशन है ये सब पढ़ लीजिएगा, आई थिंक पढ़ ही लिए होंगे। देखिए एक नंबर का सवाल में क्या है, एग्जाम्पल ऑफ क्या है, एरोजल मेटालर्जी वगैरह, तो एक नंबर के ध्यान नहीं देंगे हम लोग, सिंपल सिंपल है आपको, ठीक है। तो देख लीजिएगा। और यहाँ पर I U P S C name वगैरह पूछ रहा है। चलिए तो सात नंबर तक आपका क्या है, एक नंबर का सवाल रहेगा, और name the disease cause by the vitamin D से जो कमी होगा उसके बारे में है। हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे, आई थिंक एट नंबर से तीन नंबर का होगा। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन क्या हो गया एंड यूनिट वगैरह लिखना है तो आसान है, कोई दिक्कत है नहीं। अच्छा डिफरेंस बिटवीन फिजियोजॉर्प्शन केमियोजॉर्प्शन, तो क्या बोले डिफरेंस इंपॉर्टेंट, तीन नंबर में ज़्यादातर डिफरेंस ही रहते हैं, ठीक है। इसके बाद कंप्लीट रिएक्शन, तो दिक्कत रिएक्शन याद करना हो तो कंप्लीट हो ही जाएगा। इसके बाद कंप्लीट रिएक्शन ज़्यादातर वही रहता है, इसमें केमिस्ट्री में है क्या, देखिए तीन नंबर उस टाइप से, या फिर R N A D N A तो पॉपुलर सवाल है, तो हमेशा पिछले फाइनल एग्जाम में भी था, प्रीवियस ईयर मॉडल में भी था, इस बार भी है। तो R N A D N A हूबहू वहाँ भी देगा, कन्फर्म आनी है, हर साल पूछे जाने वाला सवाल। अच्छा डिस्टिंग्विश बिटवीन मोनो होमोमर कोलीपोलीमर डिफरेंट एग्जाम्पल वगैरह देना है तो मोनोमर पॉलीमर सब ध्यान दीजिएगा। इसके बाद क्या ट्रांसक्यूलाइजर वगैरह क्या है, एग्जाम्पल दीजिए, ये सब दवा वाला चैप्टर का नाम देखिए तीन नंबर का एग्जाम्पल के साथ एग्जाम्पल लिखना होता है इसमें, दवा का नाम उसके साथ एग्जाम्पल, ठीक है ना। तो क्या इसका क्या काम है क्या है, तो तीन नंबर का सवाल ये बनेगा। तो केमिस्ट्री एवरीडे लाइफ से है, ठीक है ना, और एनाल्जेसिस वगैरह भी वहीं से है, ठीक है। तो एग्जाम्पल याद रखना होता है, दवा का नाम याद रखना। Write the short note, short note आपको यहाँ से कहाँ से सॉलिड स्टेट से तीन नंबर का सवाल दे रहा था। देखिए डायामैग्नेटिज्म, पारामैग्नेटिज्म, फेरोमैग्नेटिज्म कहाँ से है, सब सॉलिड स्टेट से है, ठीक है। तो यहाँ से तीन नंबर का सवाल में ऐसा कुछ देगा, ठीक है। तो सॉलिड स्टेट से हम देखना चाहेंगे पाँच नंबर का सवाल कैसे दिया सॉलिड स्टेट से। और write the Faraday's law of electrostatics से आप कहाँ से आ गया, ये आपका आ गया क्या बोलते हैं सॉलिड स्टेट के बाद कौन सा चैप्टर है, नहीं उसके बाद तो सोल्यूशन है, सोल्यूशन के बाद जो थर्ड चैप्टर है वहाँ से आ गया, ठीक है। यानी कि आई थिंक केमिकल काइनेटिक्स था ना थर्ड में, तो उसी से यहाँ पर दे दिया, ठीक। तो एम्पियर सर्किट यहाँ पर जो भी है टू एम्पियर करंट, तो वहीं से आपका है, कट नहीं रहा। चलिए इसके बाद सेवेंटीन वगैरह देखिए स्ट्रक्चर, देखिए प्रीवियस ईयर का फाइनल पेपर तो टेलीग्राम पर डाल दिया है, अब फिजिक्स वगैरह का सोल्यूशन डाले थे, इसका सोल्यूशन नहीं डाले हैं। तो देखिए शेप बनाने के लिए, तो शेप को जो आठ दस शेप है पॉपुलर, यहाँ पर कितना दिया, one two three four five, दो दो चार पाँच, पाँच ठो दिया है और दो तीन ठो है, तो सब शेप को याद रखिए, कॉपी में बना लीजिए, उसको याद कर लीजिए, एक बार बनाकर प्रैक्टिस कर लीजिए, उसको याद कर लीजिए। फिक्स है कि देगा, फिक्स है कि देगा, ठीक है। P C L five, P C L three वगैरह का देता है, तो इसको याद रखिएगा, तो आपका रिजल्ट बेस्ट होने वाला है, ठीक। What is mole fraction definition, तो मोल फ्रैक्शन दे रहा है तो आपका इसके जगह पे दूसरा भी चेंज कर सकता है। अच्छा, व्हाट आर द फ्रैक्शन, जो भी यहाँ पे ग्लूकोज से दे दिया, सिंपल सा न्यूमेरिकल दिया है। पाँच नंबर का सवाल हम देखना चाहते हैं कि सॉलिड स्टेट से कैसे क्या पूछ रहा है, उन्नीस नंबर आपका सवाल, तो सॉलिड स्टेट से तो यही सवाल था, यही है, ये तो आपका सॉल्यूशन से है, ठीक है, सॉल्यूशन से। तो सॉलिड स्टेट से कैसा सवाल दे रहा है पाँच नंबर उसको देखेंगे। अच्छा यहाँ पे देखिए पाँच नंबर का एक रिएक्शन दिया है, तो कहाँ से दिया होगा, ऑर्गेनिक है, लॉन्ग में है, तो कहाँ से दिया होगा, वही अल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड। तो पाँच रिएक्शन पाँच नंबर दिया, चार दिया, दो दो चार, तो यहाँ से पाँच का वेटेज है ना, आई थिंक कैसे बांटा इसको देख लीजिएगा। हम देखना चाहते थे कि सोल देखिए क्या न्यूमेरिकल ही दिया ना, न्यूमेरिकल ही दिया होगा एक थोड़ा सा, नहीं सॉलिड स्टेट से ना ही तो न्यूमेरिकल दिया है और ना ही आपका डेरिवेशन दिया है, क्या दिया, शॉर्ट नोट लिखने के लिए दिया है, तो वहाँ पर भी शॉर्ट नोट लिखने के लिए ही देगा, सॉलिड स्टेट से यही था, इसलिए पाँच नंबर में क्या दे रहा है। लेकिन पहली बार देख रहे हैं कि शॉर्ट नोट लिखने के लिए लॉन्ग में दे रहा है, या तो डेरिवेशन या तो न्यूमेरिकल रहते थे। चलिए तो इतना ही था, बहुत अच्छे से करिए, इसी के बेस्ट ही बेस पे तैयार करिए, हूबहू आपका साल देखने को मिलेगा इसी पैटर्न पर आपका एग्जाम में भी, ठीक है। तो बारह तेरह आई थिंक चौदह मिनट का वीडियो, लेकिन डिटेल एनालिसिस सब कुछ कर दिए, ठीक है। और भी किसी को कोई दिक्कत होगा कोई भी चैप्टर में, Economics का बच्चों का, तो उसको भी दे देंगे और हर एक कंप्लीट हो जाएगा। English में देखिए, English में नहीं देंगे क्योंकि English में केवल टर्म टू से सब्जेक्टिव दिया है, तो क्या एग्जाम में केवल टर्म टू रहेंगे? जी नहीं, ओवरऑल सबसे रहेगा, ठीक है। एक बार देख लें उसको भी हम लोग देख लेंगे कैसे कैसे क्या बोल रहा है, ठीक है। बाकी आपका लेटर वगैरह का तो रिवीजन टेस्ट वगैरह सब चल ही रहा है, तो उसी के आधार पर हम लोग प्रिपरेशन करेंगे, ठीक है। नोट मेकिंग वगैरह सब देखेंगे, ठीक है। तो चलिए, thanks for watching and best of luck. कोई भी दिक्कत होगा तो कमेंट जरूर करिएगा। चलिए थैंक्स।